कनिष्ठ सहायक के मित्रों तो कल जो है ये स्टूडेंट गए थे। कनिष्ठ सहायक के जो चयनित हैं वो गए थे। देखो बारिश में भीगते हुए आप देख रहे होंगे। और जिनको जुनून है देखो नौकरी करने का और जल्दी कराने का, वो ऐसी परिस्थिति में भी डटे हुए हैं, है ना। कल क्योंकि मौसम बहुत ख़राब था। तो अभी इससे पहले एक वीडियो बनाया था, थोड़ा उसमें आवाज़ नहीं आई। मेरा फ़ोन भी कभी कभी आयोग की तरह थोड़ा मूड के हिसाब से चलता है बस। तो <clears throat> कल जो है यही जानकारी दी गई है कि आयोग और जो चेयरमैन साहब हैं उन्होंने ये बोला है कि इस सप्ताह तक जो है कनिष्ठ सहायक का काम हो जाएगा, यानी कि रिज़ल्ट अंतिम आ जाएगा, है ना। और इन केस अगर नहीं आता है तो तब उन्होंने कहा है नेक्स्ट वीक, ठीक है। तो नेक्स्ट वीक वैसे भी <coughs> फेवरेट स्लोगन है, पहले पहले भी बोला था नेक्स्ट वीक। देखो उस समय वीडियो का वैसे एग्ज़ाम भी था तो इसलिए लग ही रहा था बच्चों को कि शायद नहीं होगा, ज़्यादातर को यही लग रहा था कि बोल तो दिया है करेंगे लेकिन नहीं करा, तो वो हफ्ता तो चला गया जो इसके लिए उन्होंने नेक्स्ट वीक बोला था। अब जो सप्ताह अभी चल रहा है देखो लगभग आधा हो गया है, आज बुधवार हो चुका है। और वीडियो में भी देखो क्योंकि ओ एम आर सब आयोग आ चुकी होंगी और अभी आपत्ति ली जा रही है ना चौदह तक जिनको ऑब्जेक्शन है कुछ, तो आयोग इस समय भी काम कर सकता है। तो फ्राइडे तक देखो काफ़ी हद तक उम्मीद है कि फ्राइडे तक रिजल्ट आ जाए, है ना। सत्तर अस्सी प्रतिशत संभावना बन रही कि आ जाए, और इन केस नहीं आता है तो अगले सप्ताह लगभग मान के चलो कि आ ही जाएगा पूरा, ठीक है। और जो ये सोच रहे हैं देखो कि अभी इसके बाद आएगा, इस एग्ज़ाम के वेटिंग के बाद, ऐसा पॉसिबल नहीं है क्योंकि आयोग हमारा ज़्यादातर काम कर चुका है। और अगर किसी सेलेक्टेड स्टूडेंट को, मान लो पटवारी वाले स्टूडेंट बहुत सारे हैं, उनको हटाना पड़े तो पूरा रिजल्ट दोबारा से एडिट हो जाएगा। ऐसे तो फिर वीडियो का आएगा, फिर उन्हें भी हटा दो, फिर पीसीएस का आएगा, ऐसे तो आते रहेंगे रिजल्ट, एनटी का आएगा, है ना। ये कोई वो नहीं है कि जो भी रिजल्ट आए वहाँ से हटाते रहो, तो ये कोई तरीका नहीं है। होना वैसे भी अब बाद में ही है, जिसका होगा डाउन रैंक का होना है वो बाद में ही होना है। फर्स्ट उसमें तो जिसका आना है वो छप चुकी है, उतनों का ही आना है, ठीक है। अब रिजल्ट जो आएगा वो आपका पूरी पदों पर ही आना है, और है ना जितने पद हैं भर्ती में उतने ही पदों पर पूरा दिया जाएगा। तो उम्मीद करते हैं तो काफ़ी बच्चों का तो फर्स्ट में ही आ रहा है पहले तो, इन केस नहीं भी आता है उसमें जो ज्वाइन नहीं करेंगे तो उसमें आपको बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। तो इंतज़ार करते हैं इस सप्ताह का। और सबसे पहले तो देखो इनका भी धन्यवाद है जो जा रहे हैं, देखो कितनी बारिश में वहाँ पहुँचे हैं, है ना।
वीडियो की परीक्षा आप सबने देखी ली किस प्रकार से रहा वीडियो का पेपर सरप्राइज़, उसके लिए खैर अलग एक वीडियो अभी थोड़ी देर में मैं बनाऊंगा, उस पर अलग टॉपिक में बात करेंगे। अभी हम केवल बात कर रहे हैं कनिष्ठ सहायक की, है ना। तो इस सप्ताह और ज़्यादा से ज़्यादा अगर 10-20% ऐसा हो गया कि नहीं दे पाए तो फिर अगले सप्ताह आप डन मान के चलो कि कनिष्ठ सहायक का काम हो जाएगा, क्योंकि आयोग भी नहीं चाहता कि रोज़ अभ्यर्थी वहाँ पहुँचे और गेट में धरना दें। और ये महीनों तक प्रक्रिया अगर ऐसा करने लगा आयोग कि भाई है ना सेलेक्टेड को हटाओ दोबारा से ताकि वेटिंग ना निकालनी पड़े, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि फिर आयोग का काम कई महीनों के लिए बढ़ जाएगा। ठीक है, वैसे भी मर्तोलिया जी जो सोचते हैं उसके लिए जाने जाते हैं, है ना। स्नातक स्तर का पेपर उन्होंने जिस डेट को बोला था, तो चाहे किसी ने कितना भी जोर लगाया, उन्होंने जब बोला था तब करवाया। तो इसलिए अभी जब उनके, अभी तो क्योंकि देखो अब आयोग के पास क्या है कि परीक्षा थी वीडियो की, वो करवा चुके हैं, है ना, उसका सारा बंदोबस्त हो चुका है, केवल अब उसका रिजल्ट ही बाकी है। उसके बाद आयोग के पास काम क्या है, है ना, एक, एक दो दिन में, तीन दिन में वीडियो की सारी ओ एम आर भी स्कैन हो जाएगी तीन चार दिन में, तो उसके बाद क्या काम है, उसके बाद तो यही भर्तियाँ मुख्य बची हैं जिस पे काम होना है। तो उम्मीद कर देते हैं कि जल्दी हो, और आप भी अपने जितने सक्षम माध्यम है, जितने अधिकारियों को या आयोग में जिनको आप जानते हैं उनको मेल करते रहें, संपर्क करते रहें, ताकि उन्हें ये रहे कि भाई कनिष्ठ सहायक वालों को ज्वाइनिंग चाहिए, है ना। तो क्योंकि वो कहावत तो सुनी है ना कि भाई जब बच्चा रोता है तभी माँ भी दूध तभी पिलाती है, वरना अपनी माँ भी भूल जाती है कि थोड़ा देर मेरी भी जान बचे। तो आयोग भी यही सोचता है कि आराम से कर लेंगे, आराम से कर लेंगे, जब कुछ बोल ही नहीं रहे हैं तो ऐसा तो है नहीं कि एक भर्ती कराने की एक्स्ट्रा सैलरी मिल जाएगी, तो इस वजह से सब आराम से चलता है कार्यक्रम। तो बस यही ध्यान रखो, अपना संपर्क करते रहो और मांग उठाते रहेंगे, तभी कुछ हो सकता है।